मूंग दाल के ये दाल वड़े बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही अच्छे बने हैं फ्रेंड्स, और एकदम अच्छे क्रिस्पी और कुरकुरे दाल वड़े हम यहाँ पे बनाएँगे। तो आइए फ्रेंड्स बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हमने दाल ली है, मूंग की छिलके वाली दाल ली है। इसे हम अच्छे से वॉश करके साफ़ करके अच्छे से इसे भिगो देंगे। तो देखो ये भिगो के रख दिया। दो घंटे के बाद हम दाल वड़ा बनाना शुरू करेंगे। तो दाल हमारी अच्छे से भीग चुकी है, पूरा पानी सोख गया है और पूरा बाउल हमारा भर चुका है, आप देख सकते हैं। तो दाल अच्छे से भीग जाने के बाद हम इसे क्रश करेंगे। तो मिक्सर जार में हम इसे डाल देंगे। तो देखो ये मिक्सर जार में हमने डाल दिया और एक बार में जितने आ सके उतने ही डाले फ्रेंड्स। मिक्सर जार में दाल डालने के बाद इसमें हमने लहसुन की कलियाँ और अदरक हमने डाल दिया। इसे हम अच्छे से क्रश कर लेंगे। तो देखो ये अच्छे से हमने क्रश कर लिया। दरदरा हमें इसे पीसना है, बहुत बारीक हमें नहीं पीसना है। तो देखो ये पीस के तैयार हो गया। अभी हम इसे बड़े से बाउल में निकाल लेंगे और जो भी दाल दूसरी हमारी बची हुई है उससे भी हम इसी तरह से पीस लेंगे। आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी साथ ही में पीस सकते हैं फ्रेंड्स, पर मैं हरी मिर्च एकदम बारीक चॉप करके डालूँगी क्योंकि एकदम क्रंची और क्रिस्पी दाल वड़े हमें यहाँ पे बनाने हैं। तो देखो ये थोड़ा सा पानी नीचे से निकला है, वो हम नहीं डालेंगे इसमें। पानी हमें बिल्कुल नहीं डालना है। तो ये अच्छे से पीस के तैयार कर लिया। इसमें नींबू का रस, यहाँ पे हमने सोडा, हींग, नमक, यहाँ पे हम हरी मिर्च डाल देंगे। बारीक चॉप किया हुआ हमें प्याज लिया है वो डाल देंगे। यहाँ पे आ, काले मरी का पाउडर, थोड़ी सी हम चीनी डालेंगे, ऑप्शनल है, चीनी पसंद नहीं करते ना डालें। अच्छे से सारे मसालों को मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें हल्दी डालेंगे और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये बेटर हमारा बिल्कुल रेडी है वड़ा बनाने के लिए। तो अभी हम वड़ा बनाना शुरू करेंगे। ऑलरेडी गैस पर हमने तेल गरम करने रख दिया। तेल हमारा अच्छा हीट हो जाए फिर हम इसमें वड़े बनाना शुरू करेंगे। तो देखो पहले थोड़ा सा डाल के देखें तेल हमारा अच्छा हीट हुआ है कि नहीं। तो अच्छा हीट तेल हमारा हो चुका है, आप देख सकते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर देंगे और एक बार में जितने आ सके उतने वड़े हम इस तरह से हाथों से डालना है। आप चम्मच से डाल सकते हैं, पर हाथों से अच्छे दाल वड़े एक शेप के अच्छे बनेंगे। तो देखो ये हाथों से हमने डाल दिया। आप चाहे तो चम्मच से भी डालें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता फ्रेंड्स।
तो देखो मीडियम हाई फ्लेम पर लाइट पिंक कलर आने तक इसे हम तलेंगे। तो देखो ये तल के तैयार हो गए, इसे निकाल लेंगे। और निकालने के बाद दूसरे वड़े हम बिल्कुल इसी तरह से बना लेंगे। और सारे वड़े बनाने के बाद हम इसे जो हमने, हमारे वड़े तैयार हो चुके हैं उसे हम दबाएंगे। कटोरी की मदद से दबाएं या फिर हाथों की मदद से आप दबा सकते हैं। देखो इस तरह से बहुत ज़्यादा हमें प्रेस नहीं करना है, बिल्कुल टूट जाए उतना। तो देखो इस तरह से हाथों से भी आप दबा के तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे वड़े को हमने दबा के तैयार कर लिए। और अभी हम उसी तेल में गर्मा गर्म तेल में हम डाल के वड़े को थोड़े अच्छे क्रिस्पी होने तक तलेंगे। तो अंदर से थोड़े कच्चे भी रह गए हैं तो वो भी पक जाएंगे फ्रेंड्स। तो देखो एकदम अच्छे क्रिस्पी वड़े हमारे तैयार हैं। इसे हम निकाल लेंगे और इसे गर्मा गर्म ही सर्विंग डिश में सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स बनाइए और अपने अनुभव हमारे साथ Jagruti's veg food पर शेयर करें। बताएं कैसी लगी आपको रेसिपी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.